प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र कल से शिमला में शुरू होगा। 6 अप्रैल तक चलने वाले बजट सत्र में कुल 18 बैठकें होंगी और मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू 17 मार्च को वर्ष 2023-24 का आम बजट प्रदेश विधानसभा में पेश करेंगे। 20 से 23 मार्च तक बजट अभिभाषण पर चर्चा होगी, जबकि 27 से 29 मार्च तक विभिन्न विभागों से संबंधित विपक्ष के कटौती प्रस्तावों पर चर्चा की जाएगी। उनतीस मार्च को ही अगले वर्ष का बजट पास कर दिया जाएगा। विधानसभा बजट सत्र को लेकर सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध किए गए हैं। इस बीच सत्र के सुचारू संचालन के लिए आज शिमला में सर्वदलीय बैठक होगी। इस बैठक में विधानसभा अध्यक्ष द्वारा सभी दलों से सदन की कार्यवाही शांतिप्रिय ढंग से चलाने की अपील की जाएगी। दूसरी ओर आज सायं भाजपा विधायक दल की बैठक शिमला में नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में होगी। बैठक में बजट सत्र के लिए भाजपा रणनीति तैयार करेगी। उम्मीद जताई जा रही है कि इस बार का बजट सत्र काफ़ी हंगामेदार रहने वाला है, क्योंकि जहां मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू पहली बार सदन में बजट प्रस्तुत करेंगे, तो वहीं भाजपा संस्थानों को डी नोटिफाई करने और अन्य गारंटियों के मुद्दे पर विपक्ष को घेरने की कोशिश करेगी।